जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। SSC जीडी कांस्टेबल भर्ती 2022-23 का आंसर की वो ऑफिशियली तरीके से जारी हो चुका है और आशा करता हूं सभी अभ्यर्थियों ने चेक भी कर लिया होगा। तो आप लोगों का फिजिकल बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। तो बात करेंगे फिजिकल कब शुरू होगा, साथ ही फिजिकल में आप लोगों का क्या-क्या होने वाला है, कैसे आप तैयारी करें ताकि कम समय में आप अच्छी मेहनत करके फिजिकल आप क्वालिफाई कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों फिजिकल में बहुत ज्यादा कैंडिडेट फिजिकल में बाहर हो जाते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे फिजिकल में आप लोगों का क्या-क्या होने वाला, रनिंग कितनी होगी, हाइट कितनी रहनी चाहिए, वेट आप लोगों का कितना होना चाहिए, चेस्ट कितना होना चाहिए। तो इसको लेकर पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल से मिलने वाली है। अगर आपने भी SSC GD भर्ती 2022 का एग्जाम दिया है, आंसर की चेक कर ली है, तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें और आज से ही फिजिकल की तैयारी में जुट जाएगा, क्योंकि मार्च में ही आप लोगों का फिजिकल होने के चांसेज है। मार्च लास्ट या अप्रैल फर्स्ट में आप लोगों का फिजिकल शुरू हो जाएगा। तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को डिटेल से बताऊं। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही दोस्तों चैनल पे पहली बार आए, SSC GD भर्ती से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही आपके कितने नंबर बन रहे हैं और आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो बिल्कुल सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे चलते हैं। जैसा कि यहां पर आप देख रहे होंगे ये एसएससी का ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और यहां पर सबसे पहले बात करते हैं, यहां पर फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट पीटी के बारे में बात करते हैं। तो पीटी दोस्तों आप लोगों का होने वाला है और पीटी में जो मेल कैंडिडेट होंगे उनकी जो रेस होगी वो होगी 5 किलोमीटर की रेस रहने वाली है, जिसमें आपको 24 मिनट का समय दिया जाएगा। पूरा पूरा समय आप लोगों को मिलने वाला है 24 मिनट का। अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो आपके लिए जो रेस होगी वो होगी 1.6 किलोमीटर की, मतलब 1600 मीटर रेस होगी, जिसमें आपको साढ़े छह मिनट का समय यहां पर दिया जाएगा। 6 मिनट और 30 सेकंड का समय यहां पर आप लोगों को दिया जाएगा। ये रहेगा दोस्तों, ये आप लोगों का जो क्राइटेरिया देख रहे हो ये भी मेल कैंडिडेट का है, लेकिन ये लद्दाख वाले अभ्यर्थियों के लिए है। जबकि अगर फीमेल की बात करें तो फीमेल के लिए 1600 मीटर रेस के लिए साढ़े आठ मिनट का समय दिया जाएगा। फीमेल को 1600 मीटर रेस के लिए साढ़े आठ मिनट का समय दिया जाएगा। अगर लद्दाख से जो फीमेल कैंडिडेट बिलोंग कर रही है तो उनको 800 मीटर के लिए 4 मिनट का समय यहां पर दिया जाएगा। अब यहां पर बात करते हैं हाइट आप लोगों की कितनी होनी चाहिए। अगर हाइट की बात करें तो मिनिमम अगर हाइट की बात करते हैं यहां पर तो हाइट मेल कैंडिडेट की मिनिमम जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। बिल्कुल अगर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर है तो आप आराम से क्वालिफाई हो सकते हैं, बिल्कुल भी घबराने की आप लोगों को जरूरत नहीं है। अगर आप फीमेल कैंडिडेट है, अगर आपकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है तो आप आराम से क्वालिफाई हो जाएंगे, क्योंकि मिनिमम हाइट आप लोगों की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहने वाली है। अब बात आती है हाइट में किन किन अभ्यर्थियों को छूट मिलेगी, तो बिल्कुल मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप एसटी कैंडिडेट है, अगर आप एसटी कैंडिडेट है तो आपको हाइट में छूट मिलेगी, आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट साथ में लेके जाना होगा। अगर आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं तो भी आप लोगों को हाइट में छूट यहां पर मिल जाएगी। इसके अलावा जितने भी जनरल, ओबीसी, एससी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनकी मेल की हाइट 170 और फीमेल की हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर इस रिक्रूटमेंट के बारे में कि जितने भी कैंडिडेट है जो एसटी से बिलोंग करते हैं उनकी जो मिनिमम हाइट है वो एक सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए, और फीमेल के लिए जो हाइट है वो 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। उसके अलावा अगर आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं तो भी आप लोगों को हाइट में छूट मिल जाएगी, एक सेंटीमीटर आपकी हाइट है तो आप आराम से क्वालिफाई हो सकते हैं। अब यहां पर बात करते हैं चेस्ट की। अगर चेस्ट की बात करें तो चेस्ट आप लोगों का कितना होना चाहिए, तो चेस्ट मेजरमेंट की बात कर लेते हैं सबसे पहले कि चेस्ट आप लोगों का कितना होना चाहिए। तो चेस्ट नॉर्मली आपका 80 से लेकर पिचासी सेंटीमीटर के बीच में आप लोगों का चेस्ट यहां पर होना चाहिए। बिल्कुल मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, 80 से पिचासी सेंटीमीटर के बीच में आप लोगों का चेस्ट यहां पर होना चाहिए। Male candidate should be having following, यहां पर आप देख लीजिएगा ये कैटेगरी है जिनमें आप लोगों को अलग से यहाँ पर छूट दी जा रही है, एक्सपेंशन में छूट दी जा रही है। मिनिमम आपका जो चेस्ट है वो 80 सेंटीमीटर के बीच में होना चाहिए, मेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट लागू रहेगा। और एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर आपको फुलाना है, मतलब 80 से लेकर पिचासी सेंटीमीटर आप लोगों का चेस्ट यहाँ पर होना चाहिए। चेस्ट में छूट मिलेगा एसटी कैंडिडेट को, साथ ही जो नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं उनको भी चेस्ट में यहाँ पर छूट मिलने वाली। उनका अगर आप चेस्ट की बात करें तो छिहत्तर से लेकर 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ में होना चाहिए एसटी कैटेगरी में, जबकि नॉर्थ ईस्ट वालों का अठहत्तर नॉर्मल होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर आपको चेस्ट फुलाना है। उसके बाद में होता है आप लोगों का वेट। वेट आपकी हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, लेकिन जो फाइनली वेट का मेजरमेंट होता है वो होता है आप लोगों का जब मेडिकल होता है उस समय। तो अभी भी अगर आपको लगता है कि मेरा वेट ज्यादा है या कम है तो बिल्कुल आप वेट को लेकर भी तैयारी शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि वेट में मेडिकल के समय काफी कैंडिडेट बाहर हो जाते हैं। इसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप लोगों का नहीं होने वाला, केवल और केवल physical होगा और physical में जो भी पास होंगे उन सभी की एक और कट ऑफ जारी की जाएगी और वैकेंसी के 3 गुना कैंडिडेटों को पास किया जाएगा उसमें, और उनका मेडिकल यहां पर एसएससी की तरफ से करवाया जाने वाला है। इसके अलावा दोस्तों आपको physical के लेकर आपको कोई भी डाउट है आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। साथ ही आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो और कितने नंबर आपके रिटन एग्जामिनेशन में बने वो भी आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।